ब्रेकिंग न्यूज़ जी हाँ, आपको बतला दें कि durgapuja के दौरान बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमला और हत्या के खिलाफ विश्व हिंदू परिषद यानी वीएचपी ने दिल्ली में बांग्लादेश हाई कमीशन के सामने 20 अक्टूबर को एक बड़ा प्रदर्शन करने का ऐलान किया है। इसके साथ ही पूरे देश में जिला स्थानों पर आक्रोश प्रदर्शन किया जाएंगे। वेप ने केंद्रीय संयुक्त महामंत्री डॉक्टर सुरेंद्र जैन ने कहा कि बांग्लादेश में हिंदुओं के अनवरत नरसंहार को रोकने के लिए अब संयुक्त राष्ट्र संघ को पीस कीपिंग फोर्स भेजनी चाहिए। मंगलवार को वेब सहित हिंदू संगठनों ने कोलकाता में प्रदर्शन किया। वेब के केंद्रीय संयुक्त महामंत्री डॉक्टर सुरेंद्र जैन ने कहा, हिंदुओं पर इस्लामिक कट्टरपंथियों द्वारा किए जा रहे अत्याचारों की तुलना केवल नाजियों की बर्बरता से की ही जा सकती है। हिंदुओं के विरुद्ध हो रहे पाशविक अत्याचारों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब संयुक्त राष्ट्र संघ को इस मामले में पहल करते हुए वहां बुरी तरह पीड़ित अल्पसंख्यक हिंदुओं की सुरक्षा हेतु अपनी पीस कीपिंग फोर्स अविलंब बांग्लादेश भेजनी चाहिए। आपको बतला दें कि ब्रेकिंग न्यूज, उन्होंने कहा, संयुक्त राष्ट्र संघ एवं सभी मानवाधिकार संगठन पगु बने हुए हैं। इस्लामिक कट्टरपंथी बांग्लादेश को हिंदू शून्य बनाने पर तुले हैं। बांग्लादेश सरकार मूक दर्शक बनी हुई है। वहां की प्रधानमंत्री जिहादियों पर नियंत्रण करने की जगह भारत सरकार को नसीहत दे रही है। वे भारत में ऐसी कोई घटना ना होने दे जिससे कि वह का वहां का मुसलमान भड़क जाए। sheikhhasina के इस बयान के बाद मुस्लिम कट्टरपंथी और भड़क गए तथा हिंदुओं पर हो रहे पाशविक अत्याचारों में बढ़ोतरी हो गई। अत्याचारों का सिलसिला अभी भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। वेप के संयुक्त महासचिव ने कहा, बांग्लादेश घोषित रूप से इस्लामिक देश है, इसीलिए अफगानिस्तान तथा पाकिस्तान की तरह बांग्लादेश में प्रारंभ से ही हिंदुओं पर जघन्य अत्याचार होते रहे हैं। लेकिन वर्तमान घटनाक्रम ने पिछले सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। केवल पिछले 10 दिनों में 150 से अधिक मां दुर्गा के पूजा मंडप नष्ट कर दिए गए, तीन सौ बासठ से अधिक मूर्तियां ध्वस्त कर दी गई, हजारों हिंदुओं के घर और दुकानों पर हमला करके लूट लिया गया, 1000 से अधिक हिंदू घायल हो गए हैं तथा अभी तक 10 हिंदुओं के मारे जाने का भी समाचार आ चुका है। कई हिंदू महिलाओं के साथ बर्बर रूप से सामूहिक बलात्कार किए गए हैं। इस्कॉन के 3 मंदिरों, रामकृष्ण मिशन के आश्रमों, राम ठाकुर आश्रम जैसे 50 से अधिक मंदिरों को नष्ट कर दिया गया है। इस्कॉन के 2 संतों तथा चौमोहिनी मंदिर के तीन पुजारियों की बर्बर हत्या कर दी गई है। आपको बतला दें कि उन्होंने कहा कि हिंदुओं पर इस तरह के अत्याचार कट्टर इस्लामिक चरित्र का एक अंग बन गए हैं, जिसका साक्ष्य वर्तमान बांग्लादेश में हिंदुओं की निरंतर गिनती हुई जनसंख्या है। उन्नीस सौ इक्यावन में पूर्वी पाकिस्तान में हिंदुओं की जनसंख्या 22 प्रतिशत थी। बांग्लादेश के निर्माण के समय 1971 में 18 प्रतिशत थी, जो अब घटकर मात्र 7 प्रतिशत रह गई है। इससे यह सिद्ध होता है कि बांग्लादेश के निर्माण के बाद भी हिंदुओं पर अत्याचारों का सिलसिला रुका नहीं, अपितु और तेजी से बढ़ा है। संपूर्ण विश्व जनता है कि जानता है कि पाकिस्तानी सेना के द्वारा सभी बंगालियों पर इसी प्रकार के अमानवीय अत्याचार किए जाते थे, जिनसे मुक्ति दिलाने के लिए ही भारत ने मुक्ति वाहिनी का गठन किया था और बांग्लादेश का निर्माण हुआ था। लेकिन पाकिस्तानी अत्याचारियों से मुक्त पाते ही वहां के मुस्लिम समाज का असली चरित्र सामने आ गया और वहां की सरकार इस बर्बर चरित्र की संरक्षक बन गई।